नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ग्यान स्रिक्षन यूटूब चैनल पे आज हम सीखेंगे रियल टेक के दो हजार चोबिस में लेटेस्ट आने वाले जो ड्राइवर है और ड्राइवर उसको हम किस तरह से डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं यह देखेंगे तो चल ट्रेज्चिस तरह से यांपे आपूम ट्याप पे क्लिक करिए और यहां पे इन जो होडिसारा समती इंत्र समय कित ड क्वाले चैनल के यहां पे यहां पर यह विजास आएगा यहांलाइड यहां पे करिए PC audio codex के बात में इतने सारे option बचेंगे यहाँ पर लाश्ट वाला जो option है यह LC898 इस पर क्लिक करिए इस तरह का PC audio codex आएगा और यहाँ पर Unix मतलब Linux के लिए और Windows के लिए options रहेगे आपके according आप यहाँ पर जो आपके driver है वो चूज करिए जैसे मैं यूज करता हूँ Windows 10 64 bit वाला तो मैं यह second line वाला Windows के section में second line वाला यह download करूँगा अब यहाँ पर देखिए version चल रहा है R2.83 और यह latest है 2024 का दो तारिक को दुसरे मेने में मनलब फरवरी मेने का ही है यहाँ से आप 258 MB का यह software डाउनलोड कर लिजिए दोस्तों यह जो रियल्टे की website है मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा यहाँ से आप जब भी जो कोई driver है वो डाउनलोड करते तो समय लगता है यहाँ सी ही आप यह driver डाउनलोड करिए यहाँ पर मैंने पहले ही दिखा दू कि actual में मेरे system में मतलब device manager में कुण से driver अभी इंस्टॉल है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हाई definition audio devices है audio में भी देखिए microphone है यहाँ हाई definition audio devices है realtech audio नहीं है यहाँ पर मैं इसको close करता हूँ sound section में भी जाके आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर देखिए recording section में microphone 2 है ठीक है line in microphone 2 है एक not plug-in है इस तरह से यह इसका जो driver है वो high definition audio devices है जो high definition audio devices है यह pre install होते हैं आपके system में इसको install करने की ज़रूबत नहीं पड़ती है Microsoft के तरफ से आते अब यह जो real tech के driver है है हम खुद install कर रहे है और इसे update कर रहे है ठीक है तो अचलिए इसको installation करने के लिए इस पर राय क्लिक करते है इसे run as administrator पर क्लिक करते है user account control का message आएगा yes कर दीजे अब हम यह जो driver इंस्टॉल कर रहे है यह latest driver है आपको यहां पर किसी भी step पर कुछ error आता है तो comment section में जरूर बताईएगा और इससे आपका अगर कोई real tech के driver का problem solve होता है तो मुझे जरूर लाइक करिए हमारे वीडियो को यहां पर real tech high definition audio driver जो setup है wizard है वो आ चुका है अब यहां पर हमें next करना है और यह process automatic होगा कोई समय नहीं लग सकता जल्दी हो जाता यह क्या 2 मिनिट में तो यह जब तक installation process होता है आप हमारे channel पर अगर नए हो तो please channel को subscribe करिए bell icon को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया video publish करूँ तो आपको notification मिल सके और एक like तो बनता है दोस्तों बहुत मेनत लगती है इस video बनाने में प्लीज एक बार like कर दीजिए जब तक यह process होता है मिलते है end point पे अब हमारा realtech high definition जो driver setup है यह complete हो चुका है देखते है control panel में जाके कि क्या हमारे जो driver है वो proper तरीके से install हुए है control panel में चलते है और यहाँ पे देखते है control panel में यहाँ पे इस तरह से होगा तो category में जाए यह program में आईए program and features में आईए और यहाँ पे देखे देखे realtech driver automatically जो हमने install किये थे वो install हो चुके है तो हम इसे कर देते है अब close अब देख लेते है हमारे जो sound section इसमें क्या changes हुए है तो sound section में चलते है यहाँ पे देखिए sound section में यहाँ पे recording section में realtech audio driver आ चुके है पहले दो microphone थे अब एक ही microphone दिखा रहा है तो इस तरह से आपने जाना कि हम किस तरह से realtech के audio driver जो latest update आया हुआ है 2024 का तो सीखा आपने किस तरह से हम इसे install कर सकते हैं इस तरह के नए technical video जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें मिलते लिए नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद